Hello welcome back to COACHIFY. आज हम डिस्कस करने वाले हैं अगस्त मंथ के टॉप 35 राजस्थान के current affairs के क्वेश्चंस, जो कि आपकी आने वाली एग्जाम RVUNL 2021 के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अभी तक के हमने जुलाई मंथ तक के from the month of Jan से लेके जुलाई मंथ तक के सारे current affairs के क्वेश्चंस मैंने आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए। अगर आपने वो सेशंस नहीं देखे होंगे तो आप वो जाकर देख सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। साथ ही साथ आपकी इस एग्जाम के लिए प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, आपने कोई भी सेशन स्किप किया होगा, नहीं देखा होगा, आप वो सारे सेशन जाकर देख सकते हो, because सारे सेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आप उसका ई बुक परचेस करना चाहते हो तो आप COACHIFY के एप्लीकेशन पे जाकर आप ई बुक परचेस कर सकते हो। रिसेंट सेशन का ई बुक अवेलेबल नहीं है, बट आने वाले एक या दो दिन में आपको सारे ई बुक्स अवेलेबल हो जाएंगे। सो स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं आज का सबसे पहला question. Who has been transferred and posted as chairman and Board of Revenue Rajasthan Ajmer? Answer हो जाएगा ऑप्शन बी राजेश्वर सिंह। किन्हें चेयरमैन की पोस्ट पे ट्रांसफर कर दिया गया है, जो कि राजस्थान के बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बन चुके हैं, अजमेर से बिलोंग करते हैं, वो है राजेश्वर सिंह। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 2। Recently when was the fourteenth foundation day of Indian Institute of Technology Jodhpur located in Rajasthan celebrated? Recently fourteenth foundation day मनाया गया आईआईटी जोधपुर का। सो वो कौन से दिन मनाया गया ये पूछा जा रहा है। सो आंसर हो जाएगा option B second of August को मनाया गया fourteenth foundation day of IIT Jodhpur. Next question होगा question number 3। Who is the first women in Rajasthan to get DG rank? Rajasthan की कौन सी पहली वुमेन है जिसे जो कि डीजी बन चुकी है, वो है ऑप्शन सी नीना सिंह। नीना सिंह राजस्थान की पहली विमेन है जो डीजी बनी है। सो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4। To take the welfare scheme of the state government from door to door and to take the problem of the people to the government, the state government will constitute how many Rajiv Gandhi Yuva Mitras will be selected? Answer हो जाएगा ऑप्शन बी 2500। क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है वेलफेयर स्कीम, जो गवर्नमेंट की वेलफेयर, वेलफेयर स्कीम को डोर टू डोर पहुंचाने के लिए, साथ ही साथ जो प्रॉब्लम्स है लोगों की वो गवर्नमेंट तक पहुंचाने के लिए कितने राजीव गांधी युवा मित्रास को सिलेक्ट किया गया, तो वो है टोटल 2500 युवा मित्रास को सिलेक्ट किया गया। वो डोर टू डोर ये स्कीम के बारे में बताएंगे, वेलफेयर स्कीम के बारे में, साथ ही साथ जो लोगों के प्रॉब्लम्स है वो गवर्नमेंट तक लेकर आएंगे। सो ऐसे 2500 राजीव गांधी युवा मित्रास को सिलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा question number 5। Recently IIT Jodhpur inaugurate centre for which of the following disease? IIT Jodhpur ने इनॉग्रेट किया है कौन से डिसीज के लिए? सो वो होगा answer option B muscular dystrophy के लिए आईआईटी जोधपुर में एक नया सेंटर इनॉग्रेट किया गया है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 6। Sixty fourth foundation day of Rajasthan board of secondary education was celebrated on which day?
Sixty fourth foundation day मनाया गया है Rajasthani board of secondary education का, आर बी एस ई का। वो कौन से दिन मनाया गया है? वो फर्स्ट ऑफ अगस्त को मनाया गया है। सो, वो कौन सा था? सिक्सटी फोर्थ फाउंडेशन डे था, ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, rural Olympic games will be organise in Rajasthan in in which how many sports are involve in this. Rural Olympic games हो रहे हैं राजस्थान में, उसमें कितने स्पोर्ट्स को इन्वॉल्व किया गया है ये पूछा जा रहा है। तो छः स्पोर्ट्स को इन्वॉल्व किया गया है, volleyball, shooting ball, hockey, kho kho, tennis ball, cricket and kabaddi. ये सारे गेम्स को इन्वॉल्व किया गया है। सिक्स गेम्स है total rural Olympic games Rajasthan में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा question number eight, recently Rajasthan former dash Kalyan Singh pass away. Answer हो जाएगा option A governor. Kalyan Singh का निधन हुआ रिसेंटली, वो राजस्थान के क्या थे? वो गवर्नर रह चुके हैं दो हज़ार चौदह से उन्नीस के बीच में, ठीक है। उसके बाद वो यूपी के भी चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। बट आप लोगों को पूछने का चांसेस ज़्यादा ये है कि वो राजस्थान के फॉर्मर क्या थे, तो वो गवर्नर थे और बिटवीन द ईयर फोर्टीन टू नाइनटीन, चौदह से उन्नीस के बीच में वो गवर्नर रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा question number nine, what is the name of the scheme which approved by the chief minister for self employment and everyday needs of the street vendor of urban areas and the youth and unemployed of the service sector? Answer हो जाएगा option B Indira Gandhi urban credit card scheme. अब आप लोगों को ये ध्यान में रखना होगा, ये काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि चीफ मिनिस्टर ने कौन सी एक स्कीम को लॉन्च किया है, अप्रूव किया है, जो कि होने वाली है everyday needs of the street vendors के लिए होने वाली है। जो भी छोटे-छोटे वेंडर्स होते हैं उन लोगों को कनेक्ट करेगी, वहाँ पे वो पचास हज़ार रुपये का लोन देगी, वो भी इंटरेस्ट फ्री लोन, एंड उसी के साथ हमें गारंटर की भी कोई ज़रूरत नहीं होगी, मतलब इंटरेस्ट फ्री लोन होने वाला है। और वो किन के लोगों के लिए होने वाला है? Street vendors, hair dresser, potters, cobbler, mason, tailor, electrician, plumbers, इन सारे लोगों के लिए वो लोन प्रोवाइड किया जाएगा। अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए भी वो लोन प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाएगा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का इंटरेस्ट फ्री। तो वो कौन सी स्कीम के तरह तहत हो जा हो रहा है ये? Indira Gandhi urban credit card scheme के तहत ये लोन प्रोवाइड किया जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, Which two teachers of Rajasthan will be given the National Award on Teachers Day, that is on fifth of September twenty twenty-one? Again important question है। नेशनल अवार्ड्स दिया जाने वाला है फिफ्थ ऑफ सितंबर को। टोटल इंडिया में ये 44 टीचर्स को अवार्ड दिया जाएगा और राजस्थान में से दो टीचर्स को दिया जाएगा। और दो टीचर्स कौन सी है? वो दीपक जोशी एंड श्री जयसिंह, इन दो लोगों को दिया जाएगा, नेशनल अवार्ड दिया जाएगा। दीपक सिंह जो है वो बीकानेर से बिलोंग करते हैं, मतलब वो बीकानेर की स्कूल में स्कूलिंग में टीचर है। एंड जो जयसिंह जो है वो झुंझुनू में पढ़ाते हैं। सो ये राजस्थान के दो टीचर्स हैं जिन्हें नेशनल अवार्ड दिया जाएगा फिफ्थ ऑफ सितंबर को। टोटल 44 टीचर्स को दिया जाने वाला है और ये रामनाथ कोविंद जो है हमारे प्रेसिडेंट वो देने वाले हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11, who among the following has received 28 Mathura Das Mathur award in senior category? Question में ये पूछा जा रहा है कि 28 Mathura Das Mathur award senior category में किसे दिया जा रहा है। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रवि बिश्नोई को दिया जा रहा है। और सेम क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है कि जूनियर कैटेगरी में किसे दिया गया है, तो वो है अमन सिंह शेखावत। दोनों ध्यान में रखना होगा। 28 Mathura Das Mathur award in senior category Raveen Bishnoi and junior category Aman Singh Shekhawat, option में अवेलेबल है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा question number 12, Which college has been selected by the Union Ministry of Education for the District Green Champion Award for the season 2021? इनमें से कौन सी कॉलेज को यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है वो ग्रीन चैंपियन अवार्ड देगा 2021 का, तो वो है विमेन इंजीनियरिंग कॉलेज माखुपुरा का। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। विमेन्स इंजीनियरिंग कॉलेज जो है माखुपुरा का, उसको ग्रीन चैंपियन अवार्ड दिया जाएगा यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13, who has been appointed as a new DG of BSF? BSF के न्यू डीजी कौन अपॉइंट हुए ये पूछा जा रहा है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पंकज कुमार सिंह बने हैं डीजी ऑफ बीएसएफ। इनके फादर जो थे वो 27 इयर्स को सेम पोस्ट पे थे। आफ्टर 27 इयर्स ये बनने जा रहे हैं DG of BSF Pankaj Kumar Singh. Next question है question number 14, on which day Rajasthan chief minister Ashok Gehlot inaugurated the 72 Van Mahotsav along with Ghar Ghar Aushadhi Yojana? Answer हो जाएगा option A first of August 2021। Important question है, घर घर औषधि योजना के साथ साथ सेवेंटी सेकेंड वन महोत्सव भी मनाया जाएगा, तो वो है option A first of August को ये जो है chief minister Ashok Gehlot inaugurate करेंगे सेवेंटी सेकेंड वन महोत्सव, उसी के साथ घर घर औषधि योजना को। इसी के साथ साथ एट एट मेडिसिनल प्लांट्स डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा 1.25 करोड़ फैमिलीज को आने वाले 5 इयर्स में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 15, Recently, on the occasion of birth anniversary of former Prime Minister Rajiv Gandhi, which of the scheme has been launched? Recently जो है बर्थ एनिवर्सरी हुआ हमारे former prime minister Rajiv Gandhi का, तो उस दिन कौन सी स्कीम लॉन्च की गई राजस्थान में? आंसर हो जाएगा option C both of this, मतलब कि I start virtual incubation programme and Raj Kisan Saathi portal, ये दो स्कीम्स लॉन्च की है बर्थ एनिवर्सरी जब था राजीव गांधी जी का। सो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे जाने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। कौन सी स्कीम्स लाई गई, तो वो है I start virtual incubation centre and Raj Kisan Saathi portal.
नेक्स्ट क्वेश्चन होगा question number 16, who has awarded as a best CMHO, इसका फुल फॉर्म होता है chief medical health officer in Rajasthan recently. Rajasthan में CMHO का अवार्ड किसे दिया गया? Best CMHO, chief medical health officer, तो वो है option D doctor Deepak Kharadi, इन्हें दिया गया है बेस्ट CMHO का अवार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17, according to recently release union Road Transport Ministry report, what is the rank of Rajasthan in a country in road construction? Answer हो जाएगा ऑप्शन बी सेकंड, फर्स्ट पे है महाराष्ट्र। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगेन ये भी कि अभी रिसेंटली डेटा रिलीज हुआ, रिपोर्ट रिलीज हुआ यूनियन रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री द्वारा कि रोड कंस्ट्रक्शन में राजस्थान का रैंक कितना है हमारे कंट्री में। सो वो है सेकेंड रैंक। इंडिया में जो कंस्ट्रक्शन चल रहा है रोड का, उसमें महाराष्ट्र टॉप पर है एंड सेकंड पर है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 18, recently from where has the Rajasthan government started a pilot project to get a ration material from the fair price shop from the Jan Aadhaar card? Recently Rajasthan ने जन आधार कार्ड से एक उचित मूल्य में जो राशन सामग्री है वो परचेज के, अ, परचेज करने के लिए एक नया पायलट प्रोजेक्ट जो शुरुआत किया है, वो कौन से डिस्ट्रिक्ट से शुरुआत किया है? तो वो किया है राजसमंद से। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो जन आधार कार्ड से राशन ले सकते हैं एक उचित मूल्य से, ठीक है। सो ये एक पायलट प्रोजेक्ट लाया राजस्थान ने जो कि राजसमंद से स्टार्ट किया है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question very important question, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। How many participant participated in Tokyo Para Olympic 2020 from Rajasthan? Rajasthan से टोक्यो पारा ओलंपिक के लिए कितने पार्टिसिपेंट ने पार्टिसिपेट किया है? So answer will be option C, 6 लोगों ने पार्टिसिपेट किया। ये पारा ओलंपिक की बात की जा रही है एंड ओलंपिक की बात की जाएगी सिर्फ और सिर्फ तो 8 लोगों ने पार्टिसिपेट किया। ये मैंने आप लोगों को बार बार पिछले सेशंस में बताया हुआ है। आज हम डिस्कस करें पारा ओलंपिक के बारे में। पारा ओलंपिक के लिए 6 लोगों ने पार्टिसिपेट किया और वो 6 लोग हैं देवेंद्र झाझरिया जो कि चूरू से बिलोंग करते हैं, देन सुंदर गुज्जर, संदीप चौधरी, कृष्णा नागर, अवनी लखेरा एंड श्याम सुंदर। ये 6 लोगों ने पार्टिसिपेट किया है पैरा ओलंपिक के लिए। टोटल कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, हमारी कंट्री से कितने लोग जा रहे हैं? 54 लोग गए हैं पैरा ओलंपिक के लिए इन 9 डिफरेंट कैटेगरी। अब इसी के साथ साथ क्या इंपॉर्टेंट है कि राजस्थान के जो 3 लोग हैं उन्होंने मेडल हासिल कर लिया है। आप देख सकते हो इस चार्ट में अवनी लखेरा ने गोल्ड मेडल ले लिया है शूटिंग में, देवेंद्र झाझरिया ने सिल्वर मेडल ले लिया है athletics main javelin throw F forty six में, एंड सुंदर सिंह गुर्जर ने लिया है bronze medal men's javelin throw F forty six में। सो ये बहुत अच्छी बात है कि 3 मेडल्स जो है वो राजस्थान से लिए गए हैं, गोल्ड, सिल्वर एंड ब्रॉन्ज, तीनों मेडल मिल चुके हैं। सो जो अशोक गहलोत है उन्होंने अवनी लखेरा को 3 करोड़ रुपीस दिया है गोल्ड मेडल जीतने पर।
देवेंद्र झाझरिया को जो दिया है वो दो करोड़ रुपीस दिया है सिल्वर मेडल जीतने पर, एंड सुंदर सिंह गुर्जर को दिया है ब्रॉन्ज मेडल जीतने पर वन करोड़ रुपीस। सो ये आपको अमाउंट, साथ ही साथ आपको ये ध्यान में रखना है कि देवेंद्र झाझरिया जो है वो चूरू से बिलोंग करते हैं, ठीक है। देन अवनी लखेरा जो है वो जयपुर से बिलोंग करती है एंड सुंदर सिंह गुर्जर जो है वो करौली से बिलोंग करते हैं। उन्होंने कौन से स्पोर्ट्स में जीतना, कितना मनी जीता, कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी बिकॉज इसमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। एंड टोटल कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया पैरालंपिक के लिए? टोटल सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा question number twenty, which state government has recently announce the Rajiv Gandhi innovation award for startup? कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने राजस्थानी इनोवेशन अवार्ड स्टार्टअप्स के लिए अनाउंस किया? तो वो है राजस्थान स्टेट। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty one, recently who among the following Rajasthani eminent writer has been awarded Sahitya Akademi award twenty twenty for his work Sanskriti Ri Satan Deeth? Recently Rajasthani eminent writer Sahitya Akademi award किसे दिया गया उनका वर्क संस्कृति री सनातन दीठ के लिए? तो वो है ऑप्शन सी भंवर सिंह समौर को दिया गया है साहित्य एकेडमी अवार्ड। राजस्थान से ये बिलोंग करते हैं। इनकी जो बुक थी संस्कृति री सनातन दीठ, इनके ये वर्क के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया है। इनके अलावा नेपाल के जो राइटर है शंकर देव, उन्हें भी ये अवार्ड दिया गया है। तो आप ये भी ध्यान में रख सकते हो, ठीक है। सो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty two, where was the new Ambuja cement plant inaugurated by chief minister Ashok Gehlot recently in Rajasthan? Ambuja cement का नया प्लांट चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत ने राजस्थान में कहां पर इनॉग्रेट किया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नागौर डिस्ट्रिक्ट में अशोक गहलोत ने नया सीमेंट का प्लांट जो है वो इनॉग्रेट किया एंड इसके लिए जो इन्वेस्टमेंट लगाई गई है वो है two thousand and three fifty crore rupees. Next question होगा question number twenty three, Sanskrit week will be celebrated for the first time in Rajasthan between. पहली बार राजस्थान में संस्कृत वीक सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो वो कौन से डेट में सेलिब्रेट किया जा रहा है? Between twenty seven of twenty second August to twenty eighth of August के बीच में मनाया जा रहा है संस्कृत वीक सबसे पहली बार राजस्थान में, और इसका ऑब्जेक्टिव है to preserve and promote the Sanskrit language. Next question होगा question number twenty four, who has won the title of Mrs Rajasthan 2021? Mrs Rajasthan का खिताब किसने जीता? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हिमाद्री भटनागर। और रनर अप पूछा, फर्स्ट रनर अप तो वो थी सपना सिंह एंड नवीता सिंगला जो थी वो सेकेंड रनर अप थी एंड थर्ड रनर अप थी अंजलि सोनगरवाल। सो पहली है हिमाद्री, सेकेंड है सपना, थर्ड है नवीता एंड फोर्थ है अंजलि। सो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? Option A Himadri Bhatnagar Mrs Rajasthan title जिन्हें मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा question number twenty five, which cities will be develop as solar cities said by the Rajasthan energy minister B D Kalla? Rajasthan के एनर्जी मिनिस्टर जो है बी डी काला, उन्होंने कौन सी सिटी को डेवलप करने वाला है वो एज अ सोलर सिटी? तो वो है option D Jaisalmer and Pushkar, ये दो सिटीज़ को डेवलप करेंगे वो एज अ सोलर सिटी, ऐसा इन्होंने अनाउंस किया है राजस्थान के एनर्जी मिनिस्टर बी डी काला ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26। Recently CM Gehlot announce a fintech university in Jodhpur and centre of advance technology in Jaipur will be the name of dash. Ashok Gehlot ने अनाउंस किया है रिसेंटली कि फिनटेक यूनिवर्सिटी जो कि जोधपुर का है and a centre of advance technology जो कि जयपुर में है, इन दोनों का नाम राजीव गांधी जी के नाम पर रखा जाएगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। राजीव गांधी के नाम पर ये दोनों, अ, जो इंस्टीट्यूट है इनका नाम रखा जाएगा। पहला है फिनटेक यूनिवर्सिटी एंड सेकंड है centre of advance technology in Jaipur. तो इन दोनों का नाम रखा जाएगा राजीव गांधी के पे। इसी के साथ साथ जो एक इनोवेशन अवार्ड है उसका भी नाम रखा जाएगा Rajiv Gandhi innovation award and जो स्कॉलरशिप दी जाती है एकेडमिक एक्सेलेंस पर वो भी राजीव गांधी के नाम पर दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, where will India's largest Panchakarma park be setup in Rajasthan? Rajasthan में इंडिया का लार्जेस्ट पंचकर्मा पार्क कहाँ पर सेटअप होगा? तो वो होगा ऑप्शन सी जोधपुर में, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण आयुर्वेद यूनिवर्सिटी में। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया का लार्जेस्ट है पंचकर्मा पार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 28, Which district will be the first district of the Rajasthan where Jan Aadhaar card is being implemented in the entire district over ration card? Rajasthan का कौन सा ऐसा पहला डिस्ट्रिक्ट है जहां पर पूरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर में जन आधार कार्ड को इम्प्लीमेंट किया जाएगा ओवर राशन कार्ड? तो वो है जयपुर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 29, in the recent election of Rajasthan state handball association held in Jaipur, who has been elected as a president? Rajasthan का जो स्टेट बॉल स्टेट हैंडबॉल एसोसिएशन के लिए जो इलेक्शन हुआ है उसमें जयपुर से किसे एज अ प्रेसिडेंट इलेक्ट किया गया है? तो वो है ऑप्शन डी हरीश धनदेव। ये बन चुके हैं राजस्थान स्टेट हैंडबॉल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जो कि जयपुर से बिलोंग करते हैं। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 30, recently in Rajasthan tribal study centre will be open in which university? Recently Rajasthan में ट्राइबल स्टडी सेंटर जो है वो ओपन किया गया है, तो वो कौन से यूनिवर्सिटी में किया गया है? वो है ऑप्शन बी जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी में राजस्थान ट्राइबल स्टडी सेंटर जो है वो ओपन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा question number 31, the Swabhiman Bhojan scheme which is running in Gajdar Mansingh ka Dharamshala is located in which district of Rajasthan? So ये धर्मशाला में ये भोजन स्कीम चलाई जा रही है जहाँ पे एक रुपए में पुअर लोगों को खाना दिया जा रहा है। तो ये जो धर्मशाला है वो कहाँ पर है? वो है भीलवाड़ा में। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गजदार मानसिंह का धर्मशाला जो है वो भीलवाड़ा में है, जहाँ पर जो स्कीम चलाई जा रही है वो है Swabhiman Bhojan scheme. So option D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 32, chief minister Ashok Gehlot has announce a budget of how many rupees for the development of Bhiwadi industrial area. Answer हो जाएगा ऑप्शन सी रुपीज 100 करोड़। अशोक गहलोत जो है उन्होंने कितना बजट अनाउंस किया है भिवंडी भिवाड़ी इंडस्ट्रियल एरिया के डेवलपमेंट के लिए? तो भिवाड़ी इंडस्ट्रियल एरिया के डेवलपमेंट के लिए अशोक गहलोत ने 100 करोड़ रुपए जो है वो अनाउंस किया है। सो ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 33, in Rajasthan digital record of land pilot project has been initially started in how many tehsils of Rajasthan? Answer हो जाएगा ऑप्शन बी 12। राजस्थान में digital record of land pilot project जो है वो स्टार्ट किया जा रहा है, तो वो कितने तहसील में स्टार्ट किया जा रहा है? वो है 12 तहसील में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 33। इसके अलावा कुछ वन लाइनर न्यूज़ है, वो भी इंपॉर्टेंट है, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला है the Goswami Tulsidas Samman will be given to Rajeshwar Singh, a senior officer of Indian Administrative Service this time. मतलब कि गोस्वामी तुलसीदास सम्मान जो है वो राजेश्वर सिंह को दिया जा रहा है, जो कि एक सीनियर आईएएस ऑफिसर है, तो इंपॉर्टेंट है। देन सेकंड है the Adani group will take over the operation of the Jaipur International Airport from October 12। Again very important news, Jaipur International Airport को अक्टूबर 12 से अदानी ग्रुप जो है वो टेक ओवर करेगा। नेक्स्ट है Rajasthan is set to start a helicopter service connecting Udaipur, Natwara and Kumbhalgarh. The service will be launch by August 2022। Rajasthan जो है हेलीकॉप्टर सर्विस ला रहा है जिससे वो कनेक्ट करेगा उदयपुर, नथवाड़ा और कुंभलगढ़ को, और ये सर्विस जो चालू होने वाली है, लॉन्च होने वाली है, वो है अगस्त 22 से। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है apart from salary received by the patwaris their allowance has also been increase by 50%। CM Ashok Gehlot has approve this proposal. The hard duty allowance has been increased by rupees 750 and the extra work allowance by rupees 1250. इसका मतलब बोला है कि जो पटवारीज को सैलरी दी जा रही है उसके अलावा उनका जो अलाउंस है वो इंक्रीज हो जाएगा 50% से। अशोक गहलोत ने जो है वो प्रपोजल जो है वो अप्रूव कर दिया है। काफ़ी दिनों से पटवारीज का जो है वो आंदोलन चल रहा था इंक्रीमेंट के लिए, तो वो अशोक जो गहलोत है उन्होंने वो प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया है, अप्रूव कर दिया है और उन्होंने हार्ड ड्यूटी अलाउंस को 750 रुपीज़ से बढ़ा दिया है और एक्स्ट्रा वर्क अलाउंस को 1250 रुपीज़ के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है, सो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, आपको ये ध्यान में रखना होगा। तो आज का सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। हमने आज 33 क्वेश्चंस पढ़े, साथ ही साथ कुछ वन लाइनर की न्यूज़ भी पढ़ी। ये कंप्लीट अगस्त का current affairs आपकी आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। आपको आपकी एग्जाम जिस हिसाब से फोर्थ ऑफ सितंबर से स्टार्ट होने वाली है, इससे पहले आपको एटलीस्ट 4 मंथ के current affairs पता होने बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको वैसे तो मैंने जैन से लेके अगस्त तक के सारे current affairs प्रोवाइड किए हैं, बट आपको प्रीवियस 4 मंथ के अच्छे से ध्यान में रखने होंगे। ठीक है, अगर आप लोगों को इसका ई बुक चाहिए होगा, जून मंथ तक का अवेलेबल है, जुलाई और अगस्त का जल्दी आज या कल में आप लोगों को मिल जाएगा। और जो भी ई बुक्स नहीं प्रोवाइड हुए आप लोगों को, वो सारी ई बुक्स आप लोगों को मिल जाएगी। और रिमेनिंग सेशंस की ऑलरेडी प्रोवाइडेड है, तो आपको COACHIFY के एप्लीकेशन पे जाके परचेस कर सकते हो। साथ ही साथ अभी तक के काफ़ी सारे सेशंस हैं, थर्टी थर्टी फाइव सेशंस मैंने राजस्थान की एग्जाम के लिए आप लोगों को प्रोवाइड किए है, उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है। कोई भी सेशन आप लोगों ने स्किप किया होगा तो वो जाकर देख लीजिए, क्योंकि वो आपके एग्जाम के लिए सारे के सारे सेशंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको आज का सेशन पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना है, अपने ज़्यादा से फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि और भी अच्छे सेशंस आपको आपके एग्जाम के पहले देखने मिलने वाले हैं। सो चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल बटन को प्रेस करना है। So guys, thanks for watching and have a nice day.